गुड मॉर्निंग बच्चों। क्लास फिफ्थ क्लास फिफ्थ का हम लेसन इलेवन पढ़ रहे हैं और लेसन का नाम है माय डॉग. माय यानी मेरा, डॉग मीन्स कुत्ता, मेरा कुत्ता। नंबर एक देखिए, डू यानी कि क्या, यू यानी तुम, हैव एनी पेट यानी कोई पालतू। क्या तुमने कभी कोई पालतू जानवर पाला है? वाट यानी क्या, डू यानी कि करना, यू यानी कि तुम, काल यानी पुकारना, इट यानी इसको। तुम उसे क्या कहकर बुलाते हो या पुकारते हो? थ्री देखिए, डू यानी करना, यू यानी तुम, प्ले यानी खेलना, विथ यानी के साथ, इट यानी उसके। क्या तुम उसके साथ खेलते हो? आपके तीनों क्वेश्चनों के आंसर इस लेसन में मिलेंगे, तो आप इस लेसन को पढ़िए। आई मीन्स मैं, डू नॉट यानी नहीं, लव मीन्स प्यार, माई यानी मेरा, डॉग मीन्स कुत्ता। मेरे कुत्ते से मुझे प्यार नहीं है, यानी कि मेरे डॉग से मुझे प्यार नहीं है। बिकॉज़ क्योंकि, ही इज उसका, गुड अच्छा, एट डूइंग कर रहा है, ट्रिक्स यानी करतब, क्योंकि वो अच्छे अच्छे करतब करता है, इसलिए मुझे अपने कुत्ते से प्यार नहीं। ये कौन बोल रहा है? ये लड़का, ये लड़का बोल रहा है अपने डॉग से। लाइक के समान, स्टैंडिंग यानी खड़े, खड़ा रहता है, ऑन यानी कि पर, हीज यानी उसके, टू यानी कि दो, हिंड यानी कि पिछले, फीट यानी पैर, वो दोनों पिछले पैरों से खड़ा रहता है, है ना, हमारे मतलब मेरे सामने वो करतब जैसा खड़ा रहता है वो। आर या फेचिंग यानी कि लाकर, बाल से यानी कि गेंद, और या स्टिक से यानी लकड़ी, दोनों पिछले पैरों से वो खड़ा रहता है और मुझे क्या लाकर देता है, या तो कोई लकड़ी लाकर देता है यानी कि छड़ी, या फिर बॉल लाकर मुझे अपने हाथों में देता है। तो ये पूरा लेसन है, मुझे अपने कुत्ते से प्यार नहीं है क्योंकि वो करतब दिखाता है, पिछले पैरों से खड़ा रहता है और मुझे छड़ी, लकड़ी या बॉल लाकर देता है। दूसरा स्टांजा देखिए इसका, आई डू नॉट लव, मुझे प्यार नहीं है, माय डॉग्स मेरे कुत्ते से, बिकॉज क्योंकि, ही यानी वह, इज यानी है, जेंटल यानी सज्जन, एंड मिस और पोलाइट यानी कि शिष्ट, क्योंकि वो सज्जन है और शिष्ट है यानी कि बहुत अच्छा है। एंड और बाक्स यानी कि भौंकता है, टू ड्राइव अवे भगाता है, भौंक कर क्या करता है वो जाने वाले उनको भगाता है। द थिंग्स वस्तुओं को, दैट की प्रोल यानी कि खोजता है, अराउंड चारों ओर, एट नाइट रात में, रात में वो अगर किसी को देखता है तो क्या करता है, भौंकता है और फालतू चीजों को वो खोजता है रात में, चारों ओर घूमता है और खोजता है, ढूंढता है।
तो ये कौन करता है? कुत्ता करता है। अगला देखिए तीसरा stanza I do not love मुझे प्यार नहीं है माई डॉग मेरे कुत्ते से because क्योंकि ही यानी वह रेली यानी वास्तव में इज़ यानी है क्वाइट यानी कि बिल्कुल फाइन यानी कि बढ़िया, क्योंकि वह बिल्कुल बढ़िया है। मुझे प्यार नहीं है, लेकिन वो बिल्कुल बढ़िया लेकिन वो बिल्कुल वास्तव में बहुत अच्छा है बट लेकिन ओहो, अरे आई लव माई डॉग मुझे कुत्ते से प्यार है। अब बोल रहा वो है ना लास्ट वाली लाइन में बोल रहा है कि मुझे कुत्ते से प्यार है बिकॉज़ क्योंकि I am his मैं उसका एंड और ही यानी वह इज़ यानी है माइन यानी मेरा। क्योंकि मैं उसका हूँ और वो मेरा है, इसलिए मुझे अपने कुत्ते से प्यार है। लास्ट वाली लाइन में कहा उसने, क्योंकि वो इतना अच्छा है, इतना अच्छा है। लोग बोलते कुत्ते से कुत्ता ये करता, वो करता है, लेकिन वो इतना अच्छा है कि मुझे उससे प्यार है। इसके राइटर कौन है? जेम्स एस टिपेट, ठीक है? इसके राइटर है और आप पेज टर्न कर लीजिए, पेज नंबर सेवेंटी सिक्स पर आ जाइए। इसकी शब्दार्थ कर लीजिएगा और अब इसकी सही जोड़ी देखिए। Hind legs legs situated at the back, जो पीछे की तरफ़ होते हैं उनको बोलते हैं हिंड बैग, यानी कि पिछले पैर। फेच यानी कि खींचना तो ये यहाँ पर आ जाएगा to go to something and bring it, क्योंकि वो लाता है खींचकर कोई सी भी चीजें। ट्रिक्स यानी करतब, क्लेवर एक्शन, जो उसकी चालाक एक्शन मीन्स क्या होता है, कोई एक्शन करना, करतब दिखाना, तो ये इसका थर्ड है। पोलाइट यानी कि शिष्ट है वो, तो showing good manners and respect, उसके जो अच्छे तौर तरीके हैं वो रिस्पेक्ट लायक है। और प्रॉल इसका आ जाएगा आपका fifth, to move quietly and carefully around an area, चारों ओर घूमता है और वो चीजों को लाता है, लाकर देता है, प्रॉल यानी लाकर देता है। तो two three five one four. उसके बाद आपके क्वेश्चन आंसर है और उसके पहले, पहले मैं आपको ये नीचे वाला सी वाला समझा देती हूँ, फिर इसके क्वेश्चन आंसर करवा दूँगी। Complete the following sentence, he is good at doing tricks, ये पूरी इसकी लाइन हो गई है। सेकंड लाइन देखिए, he is gentle and polite. Third देखिए, he really is quite fine. और फोर्थ देखिए, I am his and he is mine. ये इसकी चारों लाइन्स हो गई। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना, ओनली क्वेश्चन आंसर करना है और आपका ये लेसन पूरा हो जाएगा। तो चलिए बच्चों क्वेश्चन आंसर पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर वन देखिए, what is the poem about, कविता किसके बारे में है? The poem is about a dog, कविता एक कुत्ते के बारे में है। क्वेश्चन नंबर टू देखिए आप, फाइंड आउट ढूंढिए द रीमिंग यानी कि लययुक्त वर्ड्स शब्द इन द पोयम इस कविता में। लययुक्त शब्द इस कविता में ढूंढिए। The rhyming words in the poem are tricks sticks fine mine ये चारों वर्ड फाइन यानी कि फाइन यानी कि ठीक माइन यानी कि मेरा स्टिक्स यानी छड़ी और ट्रिक्स यानी करतब। ये इसके रीमिंग वर्ड है। तीसरा देखिए question number what do you mean understand by the second stanza of the poem दूसरे वाले स्टांजा का अर्थ क्या है समझाइए। The I understand the dog watches our house at night इसका अर्थ था कि जो कुत्ता है वो रात भर मेरे घर की देखरेख करता है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए। विच कौन सा stanza do you like most सबसे अच्छा कौन सा स्टांजा इसके अंदर है खास है? I like most stanza most I like the last यानी कि आखिरी जो स्टांजा है ना, वो सबसे ज़्यादा खास है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए। What message do you get from the poem इस पोयम में मतलब जो ये वाली जो पोयम है, इसमें मतलब इस पोयम में क्या मैसेज क्या संदेश दिया है? तो we get the message from the poem that we should love our pets इसमें ये संदेश दिया है कि हमें क्या करना चाहिए? जानवरों को पालना चाहिए और उनसे प्रेम लव है ना? यानी कि उनसे प्रेम करना चाहिए। तो आपके ये क्वेश्चन आंसर पूरे हो चुके हैं। अब बच्चों, आप इनको अच्छे से कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं। Okay bye.